तो भाई देख सकते हैं अपना जो मशली का तालाव है इसको खाली कर दिया है देख सकते हैं तो मैं जंगल की तरह पाया हुआ थे दोस्तों आज मैं आप लोगों को जंगल का जो थोड़ा सा नजारा देखाऊंगा देखिए दोस्तों जंगल से लगवग 200-300 मीटर की दूरी कि अन्गली कर दिया है और देख सकते हैं दोस्तों रहें और अपना मचली का तालाव है जिसको खाली कर दिया हुए और जंगल के खुंखार कुत्ते जो कि कभी भी हमला कर सकते हैं और ये गैहों का खेत तो कुछ इस तरह से है दोस्तों यहां का जो ग्यू है और देखे साथ चारो तरफ गैहों के खेत है और सामने देखे भाई साफ साथ में आये थे जो कि मिट्टी की पराद सर पे रखी है तो अभी मैं गाउं की तरफ ही चल रहा हूँ घर की तरफ गैहों बहुत गजब हो रहे हैं और यह हैं सरसों का खेत क्या कर रहा हूँ यह है भाई गाउं का खूबसूरत नजारा तो अभी मैं इधर से आया था तो अभी मैं हूँ दोस्तों च्छत के देखे सामने मस्जित है और यह देखिए छोटा सा गाउं है दोस्तों असगरपुर है और अपने घर का कि देखे अभी मिसी हाँ ए जीवा क्या कर रहे हूं है हाँ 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 है हलो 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 यह सर्मीला हाँ और यह है गाउं की गलिया शर्मी ले शर्मी ले कैसे भाग रहे हो इतर देखा जल्दी हाँ आभी देखना मैं पीछे-पीछे भागूंगा हाँ एलो मेडम हाँ एलो अरे जरा चेहरा तो देखाओ टीटू यह चेहरा नहीं दिखा रहे हाँ हाँ हेलो अरे यार अतुल दो बहुत सर्मा में लड़कियों की तरह पैंट कहां जा रही तुम्हारी फैसा नहीं नीचे तर जाएगे लगा लो पैंट नीचे जा रही है यह तो चलिए दोस्तों आज का जो विलोग यहीं एंड करते हैं मिलते हैं के लिए विलोग में तब तक के लिए जय हैं